हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope you all are well and fine. मैं तनवीर सर, आदर्श मिशन हाई स्कूल से। Welcome to my channel Study With Tanveer Sir. तो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो के अंदर क्लास टेंथ का सब्जेक्ट साइंस का चैप्टर सिक्स जो जैव प्रक्रम था उसका पार्ट टू यहाँ पे देखने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, अब मैं आपको टेक्स्ट बुक में से ना पढ़ाकर उसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, एग्जाम में किस तरह क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको टॉपिक्स को किस तरह लिखना है पॉइंट बाय पॉइंट वाइज, वो आपको यहाँ पे मैं समझाऊंगा ताकि हमारे एक तीर से दो काम हो जाए। यानी आपको टॉपिक का टॉपिक भी समझ में आ जाएगा और एग्जाम में किस तरह आपको राइट करना है और किस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो भी आपको समझ में आ जाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे पहला दिया है क्वेश्चन दो मार्क्स का पूछा जाता है, श्वसन और दहन में अंतर बताइए क्या होता है। तो देखते हैं यहाँ पे श्वसन मीन्स यहाँ पे रेस्पिरेशन एंड दहन मीन्स यहाँ पे कम, मतलब यहाँ पे कंबशन। तो देखते हैं पहला पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, श्वसन एक क्या है, जैविक क्रिया है जो सजीवों के अंदर होती है, जबकि दहन क्या है, दहन ये क्या है, अजैविक क्रिया है जो हमें कहाँ देखने स्टूडेंट्स मिलती है, बाइक वगैरह में, इंजन वगैरह में जो इंजन चलता है तो वो होती है दहन जिसे बोलते हैं, ठीक है, कंबशन बोलते हैं। या फिर आपने इंजन देखा होगा वहाँ पे रेलवे का, तो उसके अंदर होता है डीजल इंजन, पेट्रोल इंजन, ये सब वगैरह के। उसके बाद नंबर टू दिया है, क्रमबद्ध चरणों से होती है। अब ये जो प्रोसेस जो होता है ये क्या होता है, क्रमबद्ध चरणों में पूरी होती है और इसमें कोई चरणबद्ध होता नहीं है, नंबर टू, ठीक है, दहन के अंदर। नंबर थ्री देखते हैं श्वसन में, यानी क्या दिया, श्वसन एंजाइमों के द्वारा नियंत्रित होती है, जबकि दहन जो होती है वह एंजाइमों का, मतलब यहाँ पे दहन का एंजाइमों में कोई संबंध होता ही नहीं है, लेकिन श्वसन में एंजाइमों के द्वारा नियंत्रित होती है, जबकि दहन में एंजाइमों का कोई भी संबंध उपयोग होता ही नहीं है। चौथा देखते हैं यहाँ पे, तो इसमें ऊर्जा एटीपी के रूप में क्या होती है, संचयित होती है, मतलब ऊर्जा जो होती है एटीपी के अंदर यहाँ पे सेव होती है, स्टोर होती है, जबकि दहन के अंदर जो ऊष्मा तथा प्रकाश के रूप में मुक्त होती है, या तो ऊष्मा अथवा तो प्रकाश के रूप में क्या होगी वहाँ पे दहन होने पर मुक्त होगी, जैसे धुआं वगैरह हो गया, ठीक है, या फिर प्रकाश के रूप में व्यक्त होती है। नंबर फाइव देखते हैं, श्वसन क्रिया शरीर के तापमान पर होती है, जबकि दहन के अंदर जो क्या होता है, ये क्या होती है, उच्च तापमान पर होने वाली क्रिया होती है। यानी श्वसन तो इंसान मनुष्य जीव लेता है, तो ये क्या होता है, शरीर के तापमान पर होता है, ठीक है, श्वसन क्रिया, और दहन क्रिया जो होती है ये उच्च तापमान पर होने वाली क्रिया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे स्टूडेंट्स हमें पूछा जाता है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऑक्सी ऑक्सी श्वसन और अनऑक्सी श्वसन के अंदर अंतर क्या होता है, ये हमें जो, जो स्टूडेंट्स क्या होता है पूछा जाता है। तो देखते हैं ऑक्सी श्वसन और अनऑक्सी श्वसन में यहाँ पे अंतर क्या होता है वो यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो देखते हैं तो सबसे पहला क्या होता है, ऑक्सी श्वसन जो होता है वो ऑक्सीजन की क्या होता है उपस्थिति के अंदर होता है, जबकि अनऑक्सी श्वसन जो होता है वो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति के अंदर होता है। और नेक्स्ट दूसरा पॉइंट हमें दिया, यह कोशिका आधारक एवं कणाभ सूत्र के अंदर होती है, और जबकि यह जो होती है यह कोशिका रस एवं आधार के, उसमें आधारक के अंदर होती है, यानी कोशिका रस के आधारक के अंदर होती है।
उसके बाद तीसरा पॉइंट यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो तीसरा पॉइंट हमें दिया ये क्या होता है, ग्लूकोलाइसिस और एवं क्रेब चक्र के लिए आवश्यक होता है, जबकि यहाँ पे दूसरा जो होता है वो क्या दिया यहाँ पे, इसमें केवल जो होता है ग्लूकोलाइसिस की क्रिया के लिए क्या होता है, सिर्फ ये आवश्यक होता है, ठीक है। नंबर फोर हमें दिया हुआ है, नंबर फोर देखते हैं। तो इसमें अधिक प्रमाण में क्या होती है, ऊर्जा उत्पन्न होती है, किसके अंदर, ऑक्सीय श्वसन के अंदर अधिक प्रमाण में ऊर्जा उत्पन्न होती है, जबकि अन अनऑक्सीय श्वसन में जो होता है वो कम प्रमाण के अंदर ऊर्जा जो होती है वो उत्पन्न होती है। नंबर फाइव देखते हैं, तो यहाँ पे अंत में क्या होता है, उत्पादन के रूप में CO2 और क्या होता है, पानी मिलता है, जबकि यहाँ पे अंतिम उत्पादक के रूप में क्या मिलता है, इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और लैक्टिक अम्ल जो है वो प्राप्त होता है। यानी आप सभी स्टूडेंट्स इसे किस तरह याद करें, तो पहला ऑक्सीशोषण यानी ऑक्सीजन की उपस्थिति और यहाँ पे ऑक्सीजन की क्या अनुपस्थिति, ये कोशिकीय आधारक एवं कणाद सूत्र के अंदर होता है, और यहाँ पे जो नंबर टू है वो सिर्फ कोशिका के आधार रस के अंदर ही होता है। ये आप सभी स्टूडेंट्स को क्या करना है, ध्यान रखना है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे तीसरा क्या है, आपको पॉइंट दिया ग्लूकोलाइसिस एवं क्रेब चक्र के लिए आवश्यक है, और यहाँ पे जो है इसमें ग्लूकोलाइसिस की क्रिया के लिए क्या है, ये आवश्यक है, सिर्फ एक ही ग्लूकोलाइसिस की क्रिया के लिए ही क्या है, आवश्यक है। इसमें अधिक ऊर्जा उत्पन्न होती है तो इसमें कम ऊर्जा उत्पन्न होती है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड और पानी उत्पादन के रूप में मिलता है, इसमें इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और लैक्टिक अम्ल जो है वो हमें प्राप्त होता है। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट सवाल एग्जाम के अंदर दो मार्क्स के लिए पूछा जाता है कि धमनी और सिरा के अंदर स्टूडेंट्स अंतर बताना रहता है। तो आप सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे स्टूडेंट्स क्या लिखेंगे, जो हृदय से शरीर के अंगों की ओर रुधिर वहन करता है। तो धमनी के अंदर क्या होता है, जो हमारे शरीर का जो खून, जो रुधिर जो होता है यानी खून जो होता है वो हृदय से शरीर के अंगों की ओर क्या करता है, वहन करता है। जबकि सिरा में क्या होता है, शरीर से अंगों की ओर, मतलब शरीर के अंगों से हृदय की ओर क्या करता है, वहन करता है, यानी धमनी का उल्टा। यहाँ पे क्या होगा, हृदय से शरीर की ओर, तो सिरा में क्या होगा, शरीर के अंगों से हृदय की ओर रुधिर का वहन होता है। नंबर टू आप क्या लिखेंगे, धमनी शुद्ध रुधिर का वहन करता है, जबकि सिरा जो होगा वो क्या होगा, अशुद्ध, यानी आपको धमनी में याद रखना है शुद्ध रुधिर का वहन और सिरे में आपको याद रखना है अशुद्ध रुधिर का वहन करता है। अपवाद के रूप में फुसफुस धमनी, यानी अपवाद मीन्स क्या, लेकिन ये क्या है, अशुद्ध रुधिर का वहन करता है, जबकि धमनी का एक पार्ट होता है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा सिरा, अब सिरा भी यहाँ पे अपवाद दिया गया, मतलब फुसफुस जो है, फुसफुस सिरा वो क्या करता है, यहाँ पे शुद्ध रुधिर का वहन करता है, यहाँ पे अपवाद है। उसके बाद नंबर थ्री आप स्टूडेंट लिखेंगे कि धमनी की दीवार जो होती है वो मोटी, लचीली और ना चिपकने वाली होती है, जबकि इसका उल्टा, इसकी दीवार मोटी जगह क्या स्टूडेंट्स क्या लिखेंगे सिरा के अंदर, पतली, और क्या लिखेंगे, कम लचीली और चिपकने वाली होती है, यानी इसका उल्टा आपको लिख देना है। यानी अगर धमनी याद करो तो ऑटोमेटिक आपको सिरा उसका अपोजिट बना के आप राइट कर सकते हो। चौथा पॉइंट स्टूडेंट्स आप लिखेंगे कि धमनी में वाल्व नहीं होते, जबकि सिरा के अंदर क्या होते हैं, वाल्व होते हैं। और वाल्व मीन्स क्या, जिस तरह पानी बंद चालू करते हो ना, वाल्व से सेम उसी तरह ही। नंबर फाइव, इसमें रक्त जो होता है उच्च दाब के साथ बहता है, जबकि इसमें रक्त जो होता है सिरा के अंदर उच्च दाब के साथ बहता नहीं है, मतलब धीरे धीरे बहता है। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट देखते हैं।
अब यहाँ पे स्टूडेंट्स अगला क्वेश्चन हमें पूछा जाता है चार मार्क्स के लिए अथवा दो मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है कि यहाँ पे पूछता है पूछता क्या है कि अमीबा में पोषण की क्रिया को क्या करना है, यहाँ पे चित्र करके हमें यहाँ पे क्या करना है, समझाना है। तो आपको ये चार फिगर जो आपको दिख रही है, चार फिगर की मदद से सहायता से आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे ये क्या अमीबा का बीच में जो है केंद्रक है और इसके बाद क्या है खाद्य कण, उसके आसपास जो होता है फिर वो क्या करता है, बाहर जैसे यहाँ पे सतह निकाल देता है हाथ जैसी, फिर उसको तरह क्या करता है, आहार को जो है अपने अंदर ग्रहण करता है और फिर अपने अंदर क्या करता है, इस तरह जो है पोषण वो है जो क्या करता है वो प्राप्त करता है। तो आपको इसमें चार टॉपिक पॉइंट याद रखने हैं। सबसे पहला पॉइंट स्टूडेंट्स आप क्या याद रखेंगे, सबसे पहला पॉइंट आप यहाँ स्टूडेंट्स यहाँ पे याद रखेंगे कि वो क्या करता है, आहार को ग्रहण करता है। फिर नंबर टू, नंबर टू के अंदर स्टूडेंट्स वो क्या करता है, नंबर टू के अंदर वो आहार को क्या करता है, पाचन करता है। और जिसमें नंबर थ्री, नंबर थ्री के अंदर वो क्या करेगा, शोषण करता है। और नंबर फोर में यहाँ पे वो करता है मलोत्सर्जन, यानी मल को क्या करता है, बाहर निकालता है। तो सबसे पहला क्या लिखोगे, अमीबा एक कोशीय प्राणी होता है जो प्राणी सम पोषण पद्धति इसके अंदर पाई जाती है। एक मार्क्स के लिए सवाल पूछा जाता है कि अमीबा के अंदर खाली जगह पोषण पद्धति पाई जाती है, तो किस तरह प्राणी सम पाई जाती है। फिर ये चार टॉपिक जो है आपको लिख देना। आहार ग्रहण मतलब क्या, तो किस तरह आहार ग्रहण की प्रक्रिया वो आपको लिखना है। तो क्या लिखा है, अमीबा कोशिकीय सतह से अंगुली जैसी अस्थायी प्रबंध की मदद से भोजन को क्या करता है, ग्रहण करता है और यह प्रबंध भोजन के कणों को क्या करता है, घेर लेता है तथा संगलित यानी मिलकर खाद्य रिक्तता जो है वो बनाता है। नंबर टू, पाचन किस तरह होता है उस खाद्य पदार्थ का, तो वो जब खाद्य रिक्तता के अंदर जटिल पदार्थों का विघटन सरल पदार्थों में किया जाता है जिससे उसका क्या होता है, पाचन होता है। नंबर थ्री आप लिखेंगे शोषण, तो ये सरल खाद्य पदार्थ जो होते हैं वो कोशिकीय द्रवों में क्या होते हैं, विकसित हो जाते हैं। फिर नंबर फोर मलोत्सर्जन, मलोत्सर्जन मीन्स क्या, जो बेकार का कचरा जो होता है उसे बाहर निकाल देना, तो वो दिया है। बचा हुआ कचरा जो होता है वो अपचित पदार्थ कोशिका की सतह से सतह की तरफ से गति करता है और शरीर के बाहर की ओर जो है इसे स्टूडेंट्स निष्कासित कर दिया था अथवा तो निकाल दिया जाता है। तो ये इस तरह क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो स्टूडेंट्स अगला जो हमारा सवाल पूछा जाता है तो मनुष्य के पाचन तंत्र की आकृति सहित उसे यहाँ पे समझाना रहता है। तो स्टूडेंट्स ये इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, हर साल ये
पूछा जाता है स्कूल के अंदर।
मतलब बोर्ड के एग्जाम के अंदर पूछा था, तो इसका खास ध्यान रखना है आप सभी स्टूडेंट्स को। तो देखते हैं स्टूडेंट्स ये वाला क्वेश्चन। तो सवाल क्या है, मनुष्य के पाचन नली का चित्र बनाकर नामांकित समझाइए, तो फिर चित्र बनाने को आपको पूछ लेगा। तो सबसे पहले आपको, आप सभी स्टूडेंट्स को क्या करना है यहाँ पे, सबसे पहले उसके पाचन तंत्र के जो मुख्य भाग हैं उन मुख्य भागों को क्या करना है आप सभी स्टूडेंट्स को याद रखना है, ताकि हम उसके बारे में पॉइंट बाय पॉइंट जो है वो लिख सकें। इसलिए आप सभी स्टूडेंट्स को क्या करना है, याद रखना है। तो पहला यहाँ पे दिया है मुख, यानी मुंह हमारा जो होता है वो, उसके बाद ग्रसिका, अमाशय, छोटी आंत, ठीक है, और क्षुद्रांत मतलब फिर उसके बाद बड़ी आंत कह सकते हो यहाँ पे, ठीक है, छोटी आंत बड़ी आंत, उसके बाद मलाशय और मल द्वार, इन सब भाग का क्या होता है, समावेश होता है। तो आपको ये स्टूडेंट्स फिगर दिख रहा है, ये आपको फिगर इस तरह याद, याद रखना है। यानी हम जो भोजन खाते हैं सबसे पहले वो मुंह, उसके बाद जीवा, फिर ग्रसिका द्वारा हमारे क्या आता है, ये पूरे पार्ट के अंदर यहाँ पे आता है। तो किस तरह यहाँ पे हमारा आहार का पाचन होता है तो स्टूडेंट्स वो अभी यहाँ पे हम समझने वाले हैं। तो देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट। तो इसके अंदर अब यहाँ पे पॉइंट बाय पॉइंट हमें समझाना है, तो उसे हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे समझ लेते हैं।
तो यहाँ पे दिया है पहला, तो सबसे पहले आहार की जो शुरुआत होती है तो वही दिया, आहार के मुख गुहा से पहुंचने के बाद जो होता है वो आहार का पाचन जो होता है वो प्रारंभ हो जाता है। मुख गुहा में दांत, जीभ, लार ग्रंथि और, और दांत जो होता है वो आहार को चबाने का कार्य करता है। मुंह में आहार में क्या होता है, लार मिलते हैं, जो लार क्या होते हैं, नमी युक्त मतलब उसे बनाते हैं, और जीभ से लार जो होता है वो आहार से मिल जाते हैं। लार रस में एमाइलेज जो होता है वो नामक उत्सेचक होता है, जो आहार की स्टार्च का पाचन, पाचन करके क्या करता है, माल्टेज में करता है। अंत आहार का पाचन जो होता है वो मुंह से प्रारंभ होता है। और दूसरा हमें दिया है, अब कह सकते हैं यहाँ पे, अब आहार मुख गुहा से कम समय के लिए रहता है और बाद में क्या होता है वो आमाशय के अंदर जो होता है वो चला जाता है। तो इस तरह में जो आहार जो होता है वो मुंह के अंदर कम समय के लिए रहता है। नेक्स्ट आगे देखते हैं यहाँ पे।